स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आज की इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं कि क्या-क्या SYLLABUS है, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपसे बात करेंगे हिस्ट्री की। तो आपके पास एक इस टाइप की बुक होगी जिसमें आप सीखने वाले हैं हिस्ट्री। ठीक है, ऐसी बुक आपको एक मिली होगी जिसे हम बोल सकते हैं India and the contemporary world second, क्योंकि वर्ल्ड जो फर्स्ट था उसे आपने नाइन्थ में पढ़ा था, जो क्या होगा, हिस्ट्री होगा। ठीक है, अब हिस्ट्री में क्या क्या आप पढ़ेंगे, पहला चैप्टर पढ़ेंगे rise of nationalism in Europe. Europe में कैसे नेशनलिज्म का राइज हुआ और ये क्या है, ये उसके टॉपिक दिए गए हैं। ठीक है, ये इसके टॉपिक हैं। ठीक है, इस चैप्टर में ये टॉपिक आप लोग पढ़ने वाले हैं। सेकंड आप लोग पढ़ेंगे नेशनलिज्म इन इंडिया, इंडिया में कैसे नेशनलिज्म आया, गांधी जी का क्या क्या योग था, जवाहरलाल नेहरू का क्या क्या योग था। ठीक है, और ये क्या है, ये उनके टॉपिक हैं। ठीक है, थर्ड चैप्टर आप पढ़ेंगे यहाँ पर नेशनलिज्म इन इंडिया को कंप्लीट करने के बाद थर्ड चैप्टर आप पढ़ेंगे मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड। ये वर्ल्ड कैसे ग्लोबलाइज हुआ, ग्लोबलाइज होने के बाद एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कैसे गुड्स का ट्रांसफ़र होने लगा, नॉलेज का ट्रांसफ़र होने लगा, और उसमें क्या होंगे, ये कुछ टॉपिक होंगे। ठीक है, मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड पढ़ने के बाद आप पढ़ेंगे चौथा द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। समझ में आ रहा है आपको क्या पढ़ेंगे, एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का समय क्या था, औद्योगिकी का क्या युग, युग था। ठीक है, और उसमें आप लोग इन टॉपिक को पढ़ेंगे। फिफ्थ चैप्टर आप पढ़ेंगे जो हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर होगा, print culture and the modern world. यहाँ पर आप पढ़ेंगे कि प्रिंटिंग कैसे आई और जो हमारा मॉडर्न वर्ल्ड है उसमें किस तरीके के चेंज आए। जब प्रिंटिंग नहीं थी, जब प्रिंटिंग प्रेस नहीं होते थे, तब हम लोग प्रिंटिंग कैसे करते थे और आज हम लोग प्रिंटिंग कैसे करते हैं, ये इसके क्या होंगे, कुछ टॉपिक होंगे। ठीक है, इस तरीके से आप क्या करेंगे, हिस्ट्री को कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपके बा-, आपके पास ये एक ऐसी बुक दिख-, दिखती होगी जिसे क्या बोलते हैं, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स। ठीक है, पार्ट टू, क्योंकि पार्ट वन आपने नाइन्थ में पढ़ लिया है, जो किस टॉपिक की बुक होती है, सिविक्स की। अब आप बोलेंगे पॉलिटिक्स भी तो बोल सकते हैं, हाँ, बिल्कुल बोल सकते हैं, सिविक्स और पॉलिटिक्स एक ही बात है। यहाँ पर आप सबसे पहले पढ़ेंगे पावर शेयरिंग, नहीं पढ़ चुके हैं पावर शेयरिंग, और हमने इन्हीं टाइ-, तीन टॉपिक्स पर यहाँ पर हमने बात करी थी, इन तीन टॉपिक पर। ठीक है, सेकंड चैप्टर आप पढ़ चुके हैं federalism. What is federalism, what make India federal country, how is federalism practice, decentralisation in India. Third आप चैप्टर डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी मैंने इसलिए छोड़ दिया है क्योंकि ध्यान से देखिए ये चैप्टर तो है लेकिन लिखा गया है the chapter democracy and diversity. ठीक है, आप ध्यान दीजिए, the democracy diversity is, is to be assessed in the periodic test only and not will be evaluated in the board exam. इस चैप्टर को आपको बोर्ड से कोई भी मतलब नहीं है, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन बोर्ड में आने वाला नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर आता है जेंडर रिलीजन एंड कास्ट। यहाँ पर आप पढ़ेंगे gender and politics, religion communalism and politics, caste and politics, और आप ये पढ़ चुके हैं। फिफ्थ चैप्टर आएगा पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट। आप कहेंगे इसको भी नहीं पढ़ाया गया, तो यहाँ पर भी वही लिखा गया है, the chapter popular struggle and movement to be assessed in the periodic test only Not will be evaluated in board exam. Board exam से इसका कोई मतलब नहीं, स्कूल में आपके क्वेश्चन इससे आ सकते हैं और हो सकता है कि ना भी आए, ठीक है। इसके बाद आप पढ़ चुके हैं पॉलिटिकल पार्टीज, जिसमें हमने पढ़ा था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की नीड क्या है, हमारे पास कितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, स्टेट पार्टी क्या होती है, नेशनल पार्टी क्या होती है, पार्टी के चैलेंज कैसे होते हैं और पार्टी फॉर्म कैसे होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप सिविक्स में पढ़ेंगे। उसके बाद आपके पास एक ऐसी बुक होगी कंटेम्प्रेरी इंडिया पार्ट टू, ठीक है। तो ये जियोग्राफी की बुक है, आप contemporary India part one ninth में पढ़ चुके हैं। ये क्या है, जियोग्राफी। जियोग्राफी में आज हम लोगों ने पहला chapter resources and development complete कर लिया है और ये उसके टॉपिक थे, इन्हीं टॉपिक पर हमने बात की है। उसके बाद सेकेंड चैप्टर आएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ, ठीक है। फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ हम इस चैप्टर की बात नहीं करेंगे क्योंकि इसमें भी वही लिखा है, पीटी ओनली, सिर्फ पीरियोडिक टेस्ट ओनली, ठीक है, सिर्फ पीरियोडिक टेस्ट में आने वाला चैप्टर है। थर्ड वाटर रिसोर्सेज, ये भी क्या है, ये भी पीरियोडिक टेस्ट ओनली चैप्टर है, ठीक है। तो ये चैप्टर बोर्ड में नहीं आएंगे। फोर्थ चैप्टर पर हम बात करेंगे इसके बाद सीधा एग्रीकल्चर। और एग्रीकल्चर में आप ये ध्यान देना कि जब हम बात करेंगे तो इन टॉपिक्स में से कोई भी टॉपिक मिस ना हो जो टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं। ये हमने एनसीईआरटी की, एनसीईआरटी का ही SYLLABUS लिया है, जो सीबीएसई ने SYLLABUS दिया है ये वही SYLLABUS है, ठीक। Types of farming, cropping pattern, major crop, technological and industrial reforms, impact of globalisation and agriculture, ठीक, इस टॉपिक पे बात करेंगे। उसके बाद हम मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज की बात करेंगे। मिनरल क्या होता है, कैसा अकरेंस है, फेरस और नॉन फेरस क्या होता है, मेटेलिक और नॉन मेटेलिक क्या होता है, एनर्जी रिसोर्सेज क्या होते हैं, मिनरल का कंजर्वेशन कैसे होता है, हम लोग इस चैप्टर की बात करेंगे, ठीक है। जिन चैप्टर में हम बताएं पीरियोडिक टेस्ट ओनली, वही सिर्फ पीरियोडिक टेस्ट के होंगे, नहीं आप किसी भी चैप्टर को मान लो। उसके बाद हम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज पढ़ेंगे, कैसे इंडस्ट्रीज को बनाया गया, sugar mill industry, cotton mill industry, ठीक है, ये सारी इंडस्ट्री कैसे सेटअप हुई। और लास्ट हम पढ़ेंगे life lines of national economy, जिसमें हम transport system, roadways, railways, pipeline, waterways, communication, tourism as a trade, इन सभी पॉइंट को पढ़ेंगे। और लास्ट क्या है, इकोनॉमिक्स। ये क्या है, इकोनॉमिक्स, जो आपके पास इस तरीके की कुछ बुक होगी जिसमें लिखा होगा अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जिसमें पहला चैप्टर है डेवलपमेंट। हमने ये डेवलपमेंट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकोनॉमिक्स की प्लेलिस्ट है, हमने पूरी इकोनॉमिक्स कंप्लीट कर दी है, वहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। Sector of the Indian economy, ये भी हमने कंप्लीट कर दिया और इन्हीं टॉपिक्स पे हमने बात की है जो टॉपिक सीबीएसई ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर दिए हैं। मनी एंड क्रेडिट भी हमने खत्म कर लिया और last chapter globalisation and Indian economy भी कंप्लीट कर दिया है। लेकिन यहाँ पर एक चैप्टर और था कंज्यूमर राइट, इसे हमने ख़त्म नहीं किया है क्योंकि consumer right to be done as a project work, ये भी कैसा है, पीटी वर्क है, ठीक है, पीटी पीरियोडिक टेस्ट ऑनली। देखिए ये बनाने का उद्देश्य ये था कि बहुत लोगों के पास बुक नहीं है, बुक होने के बाद भी कंफ्यूजन रहता है, ठीक है। तो जो चैप्टर बताए गए हैं बोर्ड में नहीं आएंगे, उन चैप्टर से बोर्ड में क्वेश्चन बिल्कुल रूप से नहीं आएगा। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और उन लोगों को शेयर जरूर कर दीजिए जो लोग क्लास टेंथ में हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे ही न्यूज़ पाने के लिए क्या कर दीजिए, आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर आप नाइन से ट्वेल्थ तक की मैथ और एसएसटी के वीडियोस पाते रहेंगे। यहाँ पर हम लोग अभी टेंथ की एसएसटी की बात करें तो हम लोगों ने इकोनॉमिक्स और सिविक्स पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया है। अब हम लोगों का जो नेक्स्ट टारगेट है वो हिस्ट्री और जियोग्राफी को जल्दी से कंप्लीट करके रिवाइज करना है। ये SYLLABUS आज ही आप अपनी एक अच्छे से कॉपी में लिख लेंगे और आपको याद होना चाहिए कि किस सब्जेक्ट में कौन सा चैप्टर है। किसी भी चैप्टर को अगर हम आपसे पूछें तो आपको पता होना चाहिए ये किस पार्ट में आने वाला है, सिविक्स का है वो चैप्टर या जियोग्राफी का है या हिस्ट्री का है या किस पार्ट का आता है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सभी लोगों के पास शेयर कर दीजिए, सबको पता हो चल जाए कि एसएसटी का SYLLABUS.